मई में आंधी तूफान से उखड़ गए 150 साल पुराने बरगद के पेड़ को फिर से जीवित करने में नगर निगम विभाग ने सफलता हासिल की है। गोरेवाड़ा झील के पास शासकीय कार्टर क्षेत्र में पौधारोपण किया गया है और इस उपलब्धि के बारे में उद्यान विभाग, नगर आयुक्त एवं प्रशासक राधाकृष्णन बी इन्होंने विभाग की टीम को बधाई दी है।
24 मई को nagpur शहर में तेज आंधी आई थी। इस तूफान के कारण शहर में कई जगह पेड़ों की शाखाएं टूट गई, लेकिन इसके साथ ही मंगलवार को अंचल में गोरेवाड़ा झील के समीप क्वार्टर क्षेत्र में एक पुराना विशाल बरगद का पेड़ गिर गया। 150 साल पुराने इस पेड़ की परिधि 17 फीट है। इस पेड़ को दोबारा लगाने का फैसला नगर पालिका ने लिया है। नगर आयुक्त के निर्देशानुसार उपायुक्त पार्क अधीक्षक अमोल चौराबगर और उनकी टीम ने पेड़ को फिर से लगाने की चुनौती ली। पार्क विभाग के कर्मचारियों ने गिरे पेड़ की सभी शाखाओं को काट दिया। पेड़ की ऊंचाई जड़ से 20 फीट तक रखी जाती थी। ऐसा करते हुए नगर पालिका के कारखाना विभाग के माध्यम से जेसीबी द्वारा 25 फीट चौड़ा और 12 फीट गहरा गड्ढा खोदा गया। पेड़ के सफल पुनर्रोपण और उसके अस्तित्व को सुनिश्चित करने के लिए पूरी सावधानी बरती गई। खोदे गए गड्ढे को पौधे की वृद्धि के लिए कीटाणु रहित किया गया। मिट्टी खाद सब मिला दिया। पार्क विभाग बिना किसी क्रेन की सहायता के पेड़ को आसानी से फिर से लगाने में सक्षम था, क्योंकि पेड़ की शाखाओं को काटते समय पेड़ का संतुलन धीरे-धीरे गड्ढे की ओर झुका हुआ था। पार्क अधीक्षक अमोल चौराबगर ने कहा, वृक्षारोपण के बाद उद्यान विभाग द्वारा वृक्ष के अस्तित्व के लिए आवश्यक तत्व उपलब्ध कराने के विशेष प्रयास किए गए। डॉक्टर पंजाबराव देशमुख कृषि विश्वविद्यालय के वानिकी विभाग के प्रमुख वी एम इल्लोरकर की सलाह के अनुसार पेड़ की जड़ों को विकसित करने के लिए दवा का प्रयोग किया गया। उनकी सलाह के अनुसार पेड़ के चारों ओर चार पाइप बिछाए गए हैं। इसमें पौधे को गर्मियों में एक बड़े पाइप के माध्यम से पानी पिलाया जाता है, जबकि अन्य तीन पाइप पौधे की वृद्धि के लिए आवश्यक ग्रोथ हार्मोन की आपूर्ति करते हैं। मई में आंधी के बाद गर्मी लौट आई और जुलाई में भी भारी बारिश का सिलसिला जारी रहा, लेकिन यह तथ्य कि पेड़ ऐसी परिस्थितियों में जीवित है सुखद है। आज पेड़ की हर टहनी पर एक नई पल्लवी फूटने लगी है। विपरीत परिस्थितियों पर काबू पाने के लिए नगर निगम पार्क और अन्य विभागों के कर्मचारियों ने मिलकर 150 साल पुराने पेड़ को बचाने और उसे नया जीवन देने का काम किया। उद्यान अधीक्षक अमोल चौराबगर ने भावना व्यक्त की कि इन सभी के कार्य से पेड़ को नया जीवन दिया जा सकता है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.